पत्नी स्वयं बाध्य कर देती है पति को गलत मार्ग पर जाने के लिए। मेरा पति भी गलत मार्ग पर तो नहीं जा रहा। अब भी मोटो आरो वो आड़ आड़ तेड़ देखियो नहीं बन गयो मेरे ही एड़ो बनाओ जिन बिंगे तो रुपया आवे महीने का लाख, गलत मार्ग पर लेकर के चली गई। नहीं तो अगर धर्म पत्नी होती, छोड़िए ना गहनों की क्या शोभा है। जब भी आदमी कोई धर्म का काम करे तो पत्नी का सहयोग लेना बहुत जरूरी है। यज्ञ में बैठे तो पत्नी का साथ में बैठना बहुत फलदायी होता है। और फेरे लेते हैं ना तो अग्नि की साक्षी में ये प्रण किया जाता है कि आज के बाद में धर्म में तुम मेरी सहयोगी रहोगी, धर्म में तुम मेरी सहयोगी रहोगी। हरिश्चंद्र अपनी पत्नी के पास में जाकर के तारा देवी से कहता है कि देवी, मैं आपसे बिना पूछे राज्य का दान तो कर आया और अब अढ़ाई बार सोना भी देना है, बताओ मैं क्या करूं। सच में पत्नी जो होती है ना, धर्म पत्नी है तो पति को कभी गलत मार्ग पर नहीं जाने देगी, ये ध्यान रखना। धर्म पत्नी नहीं है, धन पत्नी है तो गड़बड़ हो सकता है, लेकिन धर्म पत्नी है तो धर्म पर रखेगी पति को, और पति की हर नजर पर ध्यान रखेगी कि कहीं मेरा पति भी गलत मार्ग पर तो नहीं जा रहा है। धर्म पत्नी हमेशा ध्यान रखती है। कई जगहों पर ऐसा होता है कि पत्नी स्वयं बाध्य कर देती है पति को गलत मार्ग पर जाने के लिए। शायद सुनने में थोड़ा अटपटा लग रहा होगा, लेकिन जब किसी दूसरी स्त्री के गले में, वो क्या बोलते हैं उसको, सोने का पहनते हैं, हैं? तेवटो, आड आड, वो आडन तेगड़न पहरे नहीं, वो एक दूसरी स्त्री के गले रे माई एक दिन एक स्त्री देखियो और बात देखन महाराज घरे आन पति ने कह दियो मारे के बेड़ो बेड़ो कराओगे। अब भी रुपया कितना लागे, जड़ो बनावे बेड़ा लागे। अब भी मोटो आरो वो आड़ आड़ तेड़ देखियो नहीं बन गयो मेरे ही एड़ो बनाओ जिन बिंगे तो रुपया आवे महीने का लाख, बढ़िया कमाई करे और इंग रुपया आवे नहीं जिन बन गयो चाहे कुकर ही लावे तो लाओ, मार तो वो लाओ जिन घर में बड़े राड हरू कर दे, घर में बड़े राड हरू कर दे, वो करे के वो कोई उन्हें महाराज अभी तो वो वो वो, वो तो करानो ही पड़ी, तिरिया हट कर लियो तो वो तो लानो ही पड़ी। अब बन कहीं करियो के कोई उन्हें भी डोडा अमल बेचने भी बात करी के बेटा कुने है तू के गाड़ी हूं तेरे उन्हें पहुंचा दूं रू कर दूं रू भाई वो आड़ बनानो दिन बापड़न किधर किधर जानो ही पड़े, लुगाई तो रूसन बैठ गई। अब वो बुने गियो बुने जान महाराज गाड़ी भर उन्होंने पुलिस वाला पकड़न है एन डी पी एस को धारा लागी और धारा लागन जेल में दे दी, वो तेगड़ आज पे रह बैठी बैठी।
गलत मार्ग पर लेकर के चली गई। नहीं तो अगर धर्म पत्नी होती, छोड़िए ना गहनों की क्या शोभा है। किसी स्त्री का चरित्र चला गया, उसका पति गलत मार्ग पर चल गया और फिर दस लाख का गहना पहन लिया तो भी धूड़ समान है। लेकिन किसी स्त्री ने अपना चरित्र सही रखा है और एक टिमणिया भी पहन रखा है तो उसकी जय जयकार होती है, उसके चरित्र की महिमा गाई जाती है। सीता के जीवन को देखो, कौन से गहने पहने थे उन्होंने? सीता ने गहने पहने थे? अरे राज में बैठी थी, महलों में बैठी थी, अयोध्या के महलों में बैठी थी, और जब सुना कि मेरा पति जंगल में जा रहा है, वन में जा रहा है, तो गहनों को क्या खाक मेरे लिए गहना, उतार करके फेंक दिया और चल पड़ी अपने पति के पीछे। पत्नी तो वो होती है। क्या करोगे गहनों से? अगर चरित्र बेच दिया, पति गलत मार्ग पर चला गया तो गहने क्या काम आएंगे? सच में धर्म पत्नी तो वो होती है जो अपने पति से कहे कि मुझे दस ड्रेस पहनने की आवश्यकता नहीं है, दस चप्पल जूतों की आवश्यकता नहीं है, हाथ में अंगूठिया और बड़े बड़े वो क्या बोलते हैं झुमके पहनने की जरूरत नहीं है, इतने गहने की जरूरत नहीं है। बस मैं तो यही कहूंगी कि भलाई साल में दो ड्रेस ही मिल जाए पहनने के लिए, गहना न मिले, लेकिन हम हमारे घर और आप धर्म के मार्ग पर रहो, यही जीवन के सबसे बड़ी कमाई है।